बैटरी से चलने वाली साइकिल देखी और सोचा क्यों ना लकडी से साइकिल बना दू और ऐसा कर भी दिखाया खबर बिहार के समस्तिपुर के सरसिया गाउं की है आपको पूरी कहानी सुनाते हैं पहले आप ये देखें संजय ने अपनी क्रियेटिविटी से बांस की साइकिल बना डाली इस अनोखे कारनामे को करने में 25 दिन लगी कुल मिलाकर ये खास साइकिल बनाने में 500 का खड़ चाया जिसमें कबाडी से खरीदी गई साइकिल के रिम, फ्रॉक और टायर शामिल है और बाकी सब बांस का है संजय की ये खास पहल इंवायमेंट से उनके प्यार को दिखाती है साथ ही ये बड़ी यूनीक बात है कि मौडन समय में भी कैसे बास जैसी पूरानी टेक्नीक से दमदार चीजे बनाई जा सकती है लोगे की साइकल के मुकाबले बास की साइकल भी उतनी ही तेज है ये साइकल कमवजन वाली है संजय की ये बास वाली साइकल अब सोशल मेडिया पर वाइरल हो रही है क्योंकि जो भी देखता है वो यही सोचता है कि बास से साइकल बनाने का आइडिया आया तो आया कैसे साइकल बनाना और साइकल के देखे तो उसी से कॉपी करके देखे जो हमारे मांट बास का साइकल बना सकते हैं बनाना सक्सेस्फुल कर दिया पांडियों पूरे बनाक कंपलीट कर दियो जड़ाकते टाइम जो लगा लोकल इटीन के साथ बातचीत में संजय ने खुलासा किया कि उन्होंने इस इनोवीटिव प्रोजेक्ट के लिए ना तो सोशल मीडिया की मदद ली और ना ही किसी विशेशग्य से सला 25 दिन के महनत और 500 रुपए में उन्होंने ऐसी साइकल बना दी जो आम साइकल की तरह ही चलती है और अब बास से बनी साइकल उन्पी सवारी बन गई है लोकल इटीन के लिए समस्तिपुर से अमित कुमार की रिपोर्ट